नमस्कार दोस्तों, यूटूब चैनल पी मैं आपका स्वागत करती हूँ, मेरा नाम है एकता, आज मैं बनाने जारी हूँ पपाया मिलकशेक, जो हम रूवजा से बनाएंगे, बहुत ही टेस्टी यम्मी है, बच्चों को और बड़ों को सभी को काफी पसंद आएगा, ट्रे इस लिए है, शुगर लिया है, तीन चम्मच और आइस क्यूब लिया है, एक ब्लेंडिंग जार लेंगे, पपिते के पीस डाल लेंगे, शुगर डाल देंगे, दूट डाल देंगे, और इसे अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे, एक मिनिट तक ब्लेंड करना है हमें, दीखे लेट ब्लैंड हो गया है, अब हम इसमें दो चम्मच रूइवजा के डाल देंगे, इसे काफी अच्छा प्लेवर आता है, बहुत ही टेस्टीमिलक्षेक बनता है, आइस क्यूब डाल देंगे और इसे वापीस से ब्लैंड कर लेंगे, एक मिनट तक वाप्पी से ब्लेंड कर लेंगे इसे रूवजा अच्छे से मिक्स हो जाए देखिए अब हम ठंडा ठंडा सार्प करेंगे एक गिलास लेंगे उसके अंदर दो क्यूब आइसकी डाल देंगे ठंडा ठंडा पपाया मिलकशेक डाल देंगे बहुत ही टेस्टी यम्मी है आप जरूर ट्राय करें और रूवजा से डेकोरेट कर देंगे आप इसमें आईसक्रिम भी डाल सकते हैं बहुत ही टेस्टी लगता है एक बार आप घर में जरूर ट्राय करें फ्रेंट्स हमारा पपाया मिलकशेक त्यार हो गया है बहुत ही टेस्टी यम्मी है बच्चों को जरूर बना के पिलाएं बच्चों को बहुत पसंद आएगा अगर आपको मेरे आज की रेसिपी अच्छी लगे तो मेरे वीडियो को लाइक करें शेयर करें और मेरे चैनल को सस्क्राइब जरूर करें धन्यवाद